सभी को नमस्कार। तो आज के इस video में बात करेंगे Tata Sierra के बारे में। 2020 के ऑटो एक्सपो में Tata मोटर्स अपनी लेजेंड एसयूवी Sierra के न्यू जनरेशन के कॉन्सेप्ट को अनवील किया था। तब से ही कई सारे लोग इसके लॉन्च होने का इंतजार करें और हमारे पास भी इससे रिलेटेड कई सारे कमेंट्स आते हैं कि इस गाड़ी के ऊपर भी video बनाओ, और इसके कुछ रेंडरिंग इमेजेस भी हमारे पास आए हैं जिसका हम रिव्यू करने वाले आगे video के अंदर। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि Tata Sierra के कॉन्सेप्ट को जो लॉन्च किया, जो अनवील किया था वो थ्री डोर वेरिएंट था, लेकिन जब भी इंडिया के अंदर लॉन्च होगी तो इसे फाइव डोर वेरिएंट के साथ लॉन्च किया जाएगा और ये सिक्स या फिर सेवन सीटिंग कैपेसिटी के साथ आएगी। वहीं इसके रेंडरिंग इमेजेस की बात करें तो लॉन्च होने के बाद इसका जो लुक है वो कुछ इस प्रकार का हो सकता है। जिसके फ्रंट में आपको Tata की signature front grille, LED headlamp यहाँ पर आप देख सकते हैं। वहीं इसके साइड प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर आपको ब्लैक अलॉय व्हील्स के साथ ही ब्लैक क्लैडिंग इस गाड़ी के ऊपर देखने को मिल जाएगी और इसका जो डार्क एडिशन है वो कुछ इस प्रकार का हो सकता है। वहीं इस गाड़ी के फ्रंट में आपको बॉडी कलर की एसयूवी स्टाइल की स्किड प्लेट लगाई गई है, जो कि इसका लुक काफ़ी स्पोर्टी देखने पर लगता है। इसके अलावा जो ये लॉन्च होगी तब इसका कंपटीशन या तो महिंद्रा बोलेरो या फिर महिंद्रा स्कॉर्पियो के कंपटीशन में लॉन्च किया जा सकता है। ये डिपेंड करेगा इसकी प्राइस के ऊपर। अगर ये 10 लाख से कम प्राइस सेगमेंट के अंदर लॉन्च की जाती है तो ये महिंद्रा बोलेरो का बोलेरो के साथ कम्पीट करेगी और वहीं इसकी जो प्राइस है वो 10 लाख से ऊपर रहेगी तो ये महिंद्रा की स्कॉर्पियो के साथ कंपटीशन कर सकती है। वहीं ये गाड़ी इलेक्ट्रिक जो इसका कॉन्सेप्ट दिखाया था इलेक्ट्रिक वेरिएंट के अंदर, लेकिन जब ये गाड़ी लॉन्च होगी तो इलेक्ट्रिक मॉडल के साथ साथ इसके अंदर आपको पेट्रोल और डीजल इंजन का भी ऑप्शन मिलेगा। ये आपको जो पेट्रोल इंजन रहेगा वो Tata हैरियर के अंदर मिलने वाले टू लीटर का इंजन रहेगा। और जब ये गाड़ी लॉन्च करे इसके लॉन्चिंग डेट के बारे में, तो ये गाड़ी इंडिया के अंदर 2023 से 2025 तक लॉन्च हो सकती है, उससे पहले नहीं, क्योंकि हाल फिलहाल Tata मोटर्स के पास कई सारे इसके प्रोडक्ट है जो आने वाले टाइम के अंदर लॉन्च होने वाले, तो Tata मोटर्स का ध्यान केवल उन्हीं प्रोडक्ट पर है। इसके अलावा जो Tata Sierra है वो ज़रूर इंडियन मार्केट के अंदर लॉन्च की जाएगी, क्योंकि Tata जो मोटर जो है उन्होंने कहा है कि कई सारे जो पुराने मॉडल्स है जिसको वो Tata मोटर्स इंडिया के अंदर लॉन्च करने वाली है। तो अगर आपको हमारे video अच्छा लगा तो video को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।